Hello friends, welcome to my channel motivational creator zone. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे advantage of email and disadvantage of email. कहने का मतलब दोस्तों, ईमेल के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और ईमेल से क्या-क्या नुकसान होते हैं। तो चलिए दोस्तों, इससे पहले कि आपका सारे वीडियो छूट न जाए, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो जैसा कि दोस्तों, इसके प्रीवियस वीडियो में हम लोग देखे थे एक ईमेल के अंदर सीसी कैसे काम करता है और बीसीसी कैसे काम करता है, that means carbon copy कैसे काम करता है और ब्लैंक कार्बन कॉपी कैसे काम करता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे, आज के इस ट्यूटोरियल में हम लोग देखेंगे कि ईमेल का एडवांटेज क्या होता है, that means email के फ़ायदे क्या-क्या होते हैं और उसके डिसएडवांटेज क्या-क्या होते हैं, that means उससे क्या-क्या हम लोग को नुकसान होता है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग देखते हैं बिना वीडियो को स्टॉप किए हुए। तो जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं कि ईमेल जो होता है वो एक तरह का powerful and reliable media of communication provide करता है। कहने का मतलब दोस्तों कि बहुत ही पावरफुल, that means इसके कम्युनिकेशन का जरिया जो होता है वो काफ़ी स्ट्रांग होता है। दूसरा चीज़, इसका मीडियम काफ़ी रिलायबल होता है। कहने का मतलब कि किसी किसी केस में ईमेल से मैसेज जब डिलीवर नहीं हो पाता है तो अगले कस्टमर को नोटिफिकेशन मिल जाता है कि उसके द्वारा सेंड किया गया मैसेज आपके पास डिलीवर नहीं हो पा रहा है, या फिर some message are not send. इस तरह से डिली इस तरह से एक मैसेज प्रोवाइड कर दिया जाता है ईमेल के द्वारा। तो इस तरह से हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों कि ईमेल जो होता है वो एक तरह से काफ़ी पावरफुल और reliable media of communication provide करता है। जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, email has proved to be powerful and reliable medium of communication. कहने का मतलब दोस्तों, ईमेल जो होता है वो काफ़ी powerful, that means strong and reliable media of communication provide करता है। अब देखते हैं दोस्तों कि इससे हम लोग को फ़ायदे क्या-क्या हैं। तो जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों कि सबसे फ़ायदा हम लोग को, सबसे पहला फ़ायदा हम लोग को, सबसे पहला बेनिफिट यही है ईमेल से कि ईमेल जो होता है वो काफ़ी रिलायबल होता है। कहने का मतलब है दोस्तों कि किसी किसी केस में जो है उसको मेल डिलीवर नहीं होने पर सेंडर को नोटिफाई कर दिया जाता है कि मेल आपका डिलीवर नहीं हो पा रहा है, तो उससे फिर से सेंडर मैसेज सेंड करने लगेगा दोस्तों। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं कि सबसे फर्स्ट एडवांटेज के रूप में यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं रिलायबल।
उसके बाद हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों कन्वेनियंस कहने का मतलब किसी भी तरह का स्टेशनरी या फिर किसी भी जगह पे दुकान या फिर किसी अनदर प्लेस पे जाने का ज़रूरत नहीं पड़ता है मैसेज सेंड करने के लिए। That means अपने घर पे बैठे हुए अपने कंप्यूटर से या फिर अपने मोबाइल से या फिर अपने लैपटॉप से किसी अनदर ईमेल पे नेटवर्क का यूज करके हम लोग मैसेज को सेंड कर सकते हैं। That means दूसरे पर्सन से कम्युनिकेट कर सकते हैं। नेक्स्ट एडवांटेज के रूप में हम लोग देखते हैं दोस्तों स्पीड, यानी कहने का मतलब है कि ईमेल मैसेज, ईमेल ट्रांसफरिंग या फिर ईमेल, ईमेल कम्युनिकेशन का स्पीड जो होता है दोस्तों वो काफ़ी फास्ट होता है। That means very fast communication करवाने का काम करता है। नेक्स्ट एडवांटेज के रूप में जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों इनएक्सपेंसिव, कहने का मतलब है कि ये कोई ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, मतलब बहुत ही कम कॉस्ट में हम लोग अपने मैसेज को एक जगह से दूसरे जगह सेंड कर पाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं दोस्तों, जिसके अंदर हम लोग देख पा रहे हैं प्रिंटेबल। कहने का मतलब है कि ईमेल के ऊपर जो भी डॉक्यूमेंट सेंड किया जाता है या फिर जो मैसेज सेंड किया जाता है तो वो प्रिंटेबल होता है दोस्तों। That means उसको हम लोग हार्ड कॉपी में प्रिंट कर पाते हैं। उसके बाद होता है दोस्तों ग्लोबल। ग्लोबल कहने का मतलब दोस्तों कि ये मैसेज उसी लोग के पास ट्रांसफ़र किया जा सकता है, वैसे लोगों के पास ट्रांसफ़र किया जाता है दोस्तों जो एक नेटवर्क से जुड़े हों। कहने का मतलब कि वैसे पर्सन जिनके पास नेटवर्क का मीडियम नहीं हो तो उनके पास ईमेल सेंड करना पॉसिबल नहीं होता है दोस्तों। कहने का मतलब कि वैसे पर्सन जो एक ग्लोबल के अंदर, कहने का मतलब कि एक एरिया के अंदर जहाँ पे नेटवर्क अवेलेबल हो तो वहाँ पे हम लोग मैसेज को सेंड कर पाते हैं। उसके बाद है दोस्तों जनरलिटी, कहने का मतलब कि किसी भी तरह का मैसेज हम लोग ट्रांसफ़र कर पाते हैं, चाहे वो ग्राफिक्स हो, चाहे वो ऑडियो हो, चाहे वीडियो हो या फिर किसी भी तरह का मैसेज फॉर्मेट हो, तो उसको हम लोग एक जनरल वे में ईमेल के थ्रू एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र कर पाते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग डीपली रूप से देखते हैं थोड़ा कि रिलायबल क्या होता है, कन्वेनियंस क्या होता है, स्पीड क्या होता है, इनएक्सपेंसिव क्या है, प्रिंटेबल क्या है, ग्लोबल क्या है और जनरलिटी क्या है। तो चलिए दोस्तों बिना वीडियो को स्टॉप किए हुए हम सारे की ओर धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ते हैं। तो जैसा कि हम लोग सबसे फर्स्ट एडवांटेज के रूप में देख पा रहे हैं दोस्तों यहाँ पे रिलायबल, जिसके अंदर अभी हम आप लोग को बताएं क्या कि इस रिलायबल के तहत किसी भी सेंडर को नोटिफाई कर दिया जाता है जब उसका मेल सिस्टम डिलीवर नहीं हो पाता है। That means उसका ईमेल मैसेज जब डिलीवर नहीं हो पाता है दोस्तों, तो उस केस में मेल सिस्टम जो होता है वो सेंडर को नोटिफाई कर देता है कि आपका मेल डिलीवर नहीं हो पा रहा है। जैसा कि यहाँ पे इस ट्यूटोरियल में देख पा रहे हैं दोस्तों, many of the mail systems notify the sender if email message was undeliverable. कहने का मतलब है दोस्तों कि कुछ कुछ मेल सिस्टम ऐसे होते हैं जो अपने सेंडर को नोटिफाई कर देते हैं कब, जब मैसेज, उनका मैसेज जो होता है वो डिलीवर होने लायक नहीं रहता है, that means undeliverable होता है। नेक्स्ट पॉइंट की ओर हम लोग देखते हैं दोस्तों, जिसके अंदर हम लोग देख पा रहे हैं कन्वीनियंस, जिसके अंदर हम लोग जाने क्या कि ईमेल मैसेज के लिए किसी भी तरह का स्टेशनरी या फिर स्टैम्प का ज़रूरत नहीं पड़ता है दोस्तों। That means उसका वेरिफिकेशन का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो कहने का मतलब दोस्तों, जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं, there is no requirement of stationery and stamp for sending और रिसीविंग मेल। कहने का मतलब दोस्तों किसी भी तरह का स्टेशनरी का ज़रूरत नहीं पड़ता है। स्टेशनरी कहने का मतलब एक जगह से दूसरे जगह जाने का या फिर एक दुकान से दूसरे जगह जाने का, ये सारे चीज़ों का ज़रूरत नहीं पड़ता है दोस्तों। आप खुद से अपने घर में बैठे हुए मोबाइल फ़ोन से या फिर लैपटॉप से या फिर कंप्यूटर से मैसेज को एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र कर पाते हैं। इसके अलावा किसी तरह का स्टैम्प का भी ज़रूरत नहीं पड़ता है दोस्तों। That means किसी तरह का वेरिफिकेशन का ज़रूरत नहीं पड़ता है इसके लिए। तो इस तरह से हम लोग देखें दोस्तों कन्वीनियंस क्या होता है। नेक्स्ट एडवांटेज की ओर हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों, जिसके अंदर हम लोग देखेंगे स्पीड क्या होता है। तो जैसा कि हम लोग जाने दोस्तों कि ईमेल मैसेज डिलीवरेशन का जो स्पीड होता है वो काफ़ी फास्ट होता है। कहने का मतलब कि ईमेल मैसेज का जो स्पीड होता है वो काफ़ी फास्ट होता है, या फिर ये आपके नेटवर्क पे डिपेंड करता है कि आपका नेटवर्क का स्पीड क्या है। That means आपका नेटवर्क का स्पीड ज़्यादा होगा तो ईमेल मैसेज का स्पीड ज़्यादा होगा, और नेटवर्क का स्पीड कम होगा तो उस केस में आपका ईमेल मैसेज का स्पीड भी स्लो हो सकता है दोस्तों। तो जैसा कि यहाँ पे हम लोग इस ट्यूटोरियल में देख पा रहे हैं दोस्तों, ईमेल is very fast. कहने का मतलब ईमेल जो होता है वो बहुत फास्ट कम्युनिकेशन का एक तरीका है। However the speed also depends upon the underlying network. अभी आप लोग को बताएँ दोस्तों, जैसा कि आपके नेटवर्क के ऊपर ईमेल मैसेज का स्पीड डिपेंड कर सकता है। यदि आपका मोबाइल का नेटवर्क या फिर आपके इंटरनेट जो है फास्ट होगा तो उस केस में आपका ईमेल फास्ट हो जाएगा, और यदि नेटवर्क स्लो होगा तो उस केस में आपका ईमेल जो है स्लो हो जाएगा। उसके बाद हम लोग देखते हैं दोस्तों इनएक्सपेंसिव, जिसके तहत हम लोग जाने क्या कि ईमेल जो होता है वो काफ़ी कम कॉस्ट में, मतलब कम पैसे में एक जगह से दूसरे जगह कम्युनिकेट करवाने का काम करता है। जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, the cost of sending email is very low. कहने का मतलब कि ईमेल का जो सेंडिंग कॉस्ट होता है उस काफ़ी लो होता है। That means कम पैसे में हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मैसेज को एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र कर पाते हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, जिसके अंदर हम लोग देखेंगे प्रिंटेबल। कहने का मतलब कि ईमेल के द्वारा जो भी डेटा सेंड किया जाता है उसको हार्ड कॉपी में प्रिंट करने का या फिर हार्ड कॉपी में पाने के फैसिलिटी होता है दोस्तों, जिसके थ्रू हम लोग अपने ईमेल को, ईमेल मैसेज को या फिर ईमेल के अंदर आए हुए डेटा को हार्ड कॉपी में प्रिंट कर पाते हैं। That means printer के थ्रू उसको अपने पेपर पे प्रिंट कर पाते हैं दोस्तों। तो जैसा कि हम लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, it is easy to obtain a hard copy of an email address. कहने का मतलब दोस्तों कि एक ईमेल मैसेज का हार्ड कॉपी हम लोग ऑब्टेन कर पाते हैं प्रिंटेबल एडवांटेज के थ्रू। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दोस्तों, जिसके अंदर हम लोग देखेंगे ग्लोबल क्या होता है। जैसा कि हम लोग जाने अभी ग्लोबल के अंदर कि ग्लोबल कहने का मतलब दोस्तों वैसा एरिया जिसके तहत जो पर्सन बैठा होगा सिर्फ उसी के पास हम लोग मेल सेंड कर पाएंगे, that means अपने मैसेज को एक उसके पास ट्रांसफ़र कर पाएंगे। जैसा कि हम लोग अभी जाने दोस्तों कि वैसे एरिया जहाँ पे नेटवर्क अवेलेबल नहीं हो और वहाँ पे कोई पर्सन बैठा हुआ है तो वहाँ पे मैसेज को डिलीवर करवाना पॉसिबल नहीं होता है। तो इसलिए हम लोग देखें दोस्तों कि सिर्फ सिर्फ ग्लोबल एरिया वाले जहाँ पे नेटवर्क अवेलेबल हो तो वहीं पे हम लोग अपने मैसेज को सेंड और रिसीव करवा पाते हैं एक पर्सन के थ्रू। जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, email can be sent and received by a person sitting across the globe. कहने का मतलब है दोस्तों कि ईमेल वैसे पर्सन के पास भेजा जा सकता है या फिर रिसीव करवाया जा सकता है जिस जो एक ग्लोबल के अंदर बैठा हो, कहने का मतलब एक नेटवर्क के एरिया में बैठा हो। तो इस तरह से हम लोग देखें दोस्तों ग्लोबल क्या होता है। नेक्स्ट एडवांटेज की ओर हम लोग देखते हैं दोस्तों, जनरलिटी कहने का मतलब किसी भी तरह का मैसेज हम लोग ट्रांसफर कर सकते हैं, चाहे वो ग्राफिक्स मैसेज हो, किसी भी तरह का प्रोग्राम हो, या फिर किसी भी तरह का टेक्स्ट मैसेज हो, या फिर किसी भी तरह का ऑडियो हो, किसी भी तरह का वीडियो हो। तो ये सारे चीज़ों को हम लोग अपने ईमेल के थ्रू एक ईमेल से दूसरे ईमेल, कहने का मतलब one place to another place, या फिर one system to another system, या फिर one person to another system, another person हम लोग ट्रांसफ़र कर पाते हैं। तो इस एडवांटेज को हम लोग बोलते हैं दोस्तों जनरलिटी। कहने का मतलब जनरल वे में हम लोग अपने लाइफ का सारे चीज़ ईमेल के जरिए ट्रांसफ़र कर पाते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, जहाँ पे मैं अंडरलाइन कर रहा हूँ, ध्यान देंगे, it is also possible to send graphics. कहने का मतलब है दोस्तों कि ईमेल के जरिए ग्राफिक्स को सेंड कर पाना भी पॉसिबल होता है, प्रोग्राम को सेंड करना भी पॉसिबल होता है दोस्तों। इसके अलावा साउंड, कहने का मतलब an audio file, audio file को भी सेंड करना पॉसिबल होता है। इसके अलावा वीडियो फाइल हो गया, और भी बहुत तरह के हमारे लाइफ में फाइल्स होते हैं, तो वो सारे को ईमेल के जरिए हम लोग सेंड कर पाते हैं one person to another person. चलिए दोस्तों, तो ये था मेरा एडवांटेज। इसके बाद हम लोग देखते हैं डिसएडवांटेज क्या होता है, कहने का मतलब कि इससे हम लोग को नुकसान क्या क्या है। तो एडवांटेज के रूप में जैसा कि हम लोग देखें दोस्तों कि इससे हम लोग को क्या क्या फ़ायदे हैं, तो सबसे पहला फ़ायदा हम लोग को मिल गया कि ये जो होता है रिलायबल कम्युनिकेशन मीडियम प्रोवाइड करता है, ये कन्वीनियंस होता है, कहने का मतलब किसी भी स्टेशनरी का ज़रूरत नहीं पड़ता है, इसका स्पीड काफ़ी फास्ट होता है, ये कम कॉस्ट में ज़्यादा से ज़्यादा मैसेज को डिलीवर करवाता है, इसका डेटा जो होते हैं इसके थ्रू लाए गए मैसेज जो होते हैं वो प्रिंटेबल होते हैं दोस्तों, उसको हम लोग हार्ड कॉपी में भी प्राप्त कर पाते हैं। उसके बाद दोस्तों ग्लोबल कहने का मतलब कि ये नेटवर्क का यूज करके दोस्तों अपने मैसेज को सेंड कर पाता है, that means किसी तरह का कोई अलग कॉस्ट देने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। उसके अलावा दोस्तों हम लोग एक और एडवांटेज देखें जिसके अंदर देखें जनरलिटी, कहने का मतलब किसी भी तरह का मैसेज, चाहे वो ग्राफिक्स हो या फिर वो ऑडियो फाइल हो, वीडियो फाइल हो, इमेज सेक्शन हो, यानी किसी भी तरह का फाइल्स को हम लोग, किसी भी तरह के मैसेज को हम लोग एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र कर पाते हैं। तो ये सारे चीज़ हम लोग देखें दोस्तों आज के इस ट्यूटोरियल में, इस एडवांटेज में, that means email का एडवांटेज क्या होता है।
अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं डिसएडवांटेज की ओर, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जिस चीज़ से फ़ायदे होते हैं उससे कुछ न कुछ नुकसान ज़रूर होता है। तो जैसा कि हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों डिसएडवांटेज में कि डिसएडवांटेज जो होता है दोस्तों, कहने का मतलब ईमेल से हम लोग को नुकसान क्या क्या होता है। तो सबसे पहला नुकसान के रूप में ईमेल जो होता है दोस्तों वो फॉर्जरी हो सकता है, कहने का मतलब डुप्लीकेट हो सकता है या फिर अनऑथोराइज हो सकता है। तो इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं दोस्तों कि ईमेल जो होता है वो फॉर्जरी हो सकता है, यानी आप फॉर्जरी ईमेल से नहीं बच सकते हैं। यदि गलत ईमेल हो गया तो आपका सिक्योर डेटा जो है वो किसी फॉर्जरी पर्सन के पास या फिर अनऑथोराइज पर्सन के पास पहुंच जाएगा। तो इसको बोलते हैं हम लोग दोस्तों फॉर्जरी। कहने का मतलब है कि आप अपने मैसेज को करेक्ट डेस्टिनेशन पे ज़रूरी नहीं है कि पहुंचा सकें। उसके बाद है दोस्तों नेक्स्ट डिसएडवांटेज इसका ये है कि ओवरलोडिंग का केसेस में हो जाता है। कहने का मतलब है कि एक बार में हाई अमाउंट ऑफ डेटा आप ट्रांसफ़र नहीं कर पाते हैं, यानी हाई अमाउंट ऑफ डेटा कहने का मतलब ज़्यादा से ज़्यादा डेटा को एक बार में आप ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे ईमेल से। उसके बाद है दोस्तों एक मिस डायरेक्शन। कहने का मतलब है कि ईमेल के अंदर यदि थोड़ा सा भी मिस्टेक होता है तो आपका वो मैसेज किसी अनदर पर्सन के पास जा सकता है या फिर किसी अनदर एड्रेस के पास जा सकता है। That means आप जहां पे भेजना चाह रहे थे वहां पे नहीं जा करके मिस डायरेक्शन में वो चला जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों जैसा कि जंक। जंक कहने का मतलब है कि किसी कारणवश ईमेल जो होता है वो सेंड नहीं हो पाता है तो वो जंक फाइल में चला जाता है, या फिर नेटवर्क के प्रॉब्लम की वजह से वो ईमेल जो होता है वो जंक फाइल में चला जाता है, जो कि हमारे लिए अनयूजफुल हो जाता है। उसके बाद एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है दोस्तों नो रिस्पॉन्स। कहने का मतलब जरूरी नहीं है कि आप जो मेल सेंड कर रहे हैं उसको अगला पर्सन रिसीव करके और तुरंत रिस्पॉन्स ही दे दे। कहने का मतलब कि उसको ईमेल को रीड नहीं कर पाए, रीड नहीं करे और तुरंत उसको रिस्पॉन्स नहीं दे, तो उस केस में ऑथोराइजेशन को प्रॉब्लम हो सकता है दोस्तों, that means organisation को प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि मेल भेजें और उसका रिस्पॉन्स तुरंत नहीं आए तो हो सकता है थोड़ा कुछ प्रॉब्लम हो सकता है। तो इस तरह से हम लोग देखें दोस्तों कि ईमेल के भी कुछ डिसएडवांटेज देखें, जिसमें सबसे पहला डिसएडवांटेज के रूप में देखें फॉर्जरी, उसके बाद हम लोग देखें दोस्तों ओवरलोड, उसके बाद देखें मिस डायरेक्शन, उसके बाद हम लोग देखें दोस्तों जंक, उसके बाद देखें सबसे लास्ट डिसएडवांटेज जिसको हम लोग बोले नो रिस्पॉन्स। और इस तरह से हम लोग देखें कि ईमेल का डिसएडवांटेज क्या होता है। तो चलिए दोस्तों थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं कि फॉर्जरी क्या होता है, ओवरलोड क्या होता है, मिसडायरेक्शन क्या होता है, जंक क्या होता है और नो रिस्पॉन्स क्या होता है। तो चलिए दोस्तों जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं आप फॉर्जरी के अंदर, कहने का मतलब जैसा कि अभी हम लोग जाने कि आप अनऑथोराइज पर्सन से नहीं बच सकते हैं ईमेल के थ्रू, that means ये प्रिवेंशन नहीं है। कहने का मतलब कि हो सकता है कि आपके नाम से कोई अनऑथोराइज पर्सन वो ईमेल एड्रेस बना चुका हो और उस ईमेल एड्रेस पे आप अपने मैसेज को सेंड कर पाने, तो उस केस में आपका मैसेज जो है वो अनऑथोराइज पर्सन के पास पहुंच जाएगा। तो इस तरह से आप प्रिवेंट नहीं हो पा सकते हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम लोग जैसा कि देख पा रहे हैं Email does not prevent from forgery. कहने का मतलब जो है दोस्तों, ईमेल जो होता है वो किसी भी फॉर्जरी पर्सन से आपको नहीं बचा सकता है। कहने का मतलब अनऑथोराइज पर्सन से आपको प्रिवेंट नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट हम लोग पॉइंट की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट डिसएडवांटेज की ओर बढ़ते हैं। जैसा कि हम लोग जाने अभी ओवरलोड का केस। कहने का मतलब है दोस्तों कि हाई अमाउंट ऑफ डेटा को एट ए टाइम हम लोग सेंड नहीं कर पाते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं ओवरलोडिंग केस। तो जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, it does not send high amount of data at a time. कहने का मतलब दोस्तों कि ये जो होता है वो high amount of data at a time send नहीं कर पाता है, डिलीवर नहीं करवा पाता है। उसके अलावा दोस्तों एक और डिसएडवांटेज देखें हम लोग, जिसका हम लोग नाम दिए क्या, मिस डायरेक्शन। कहने का मतलब कि आप भेजना चाह रहे हैं कहीं पे और, और पहुंच गया कहीं पे और, तो ये प्रॉब्लम है दोस्तों। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ईमेल के अंदर थोड़ा सा भी बाय मिस्टेक होता है तो वहाँ पे आपका मैसेज किसी अनदर पर्सन के पास जा सकता है, that means unauthorise person के पास जा सकता है, या फिर मिस डायरेक्शन हो सकता है। कहने का मतलब आप जो भेजना चाह रहे थे जहाँ पे, उस डायरेक्शन में ना पहुँच करके कहीं अनदर डायरेक्शन में पहुँच जाएगा। तो जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, it is possible that you may send email to an unintended recipient. कहने का मतलब किसी अनऑथोराइज पर्सन के पास भी आपका मेल जा सकता है। कब? जब मिस डायरेक्शन का केस होगा तब। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट डिसएडवांटेज की ओर हम लोग बढ़ते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं जंक फाइल्स, यानी अभी हम लोग जाने क्या जंक फाइल के बारे में कि इसके अंदर जो भी फाइल्स आते हैं वो अनयूजफुल हो जाते हैं, मतलब कहने का मतलब उसको हम लोग यूज नहीं कर पाते हैं दोस्तों। जैसे कि वो इनअप्रोप्रिएट ईमेल के फॉर्मेट में हो जाता है, यानी उसको हम लोग यूज नहीं कर पाते हैं, हमारे लिए वो बेकार हो जाता है। लेकिन ये होता कैसे है, तो किसी भी प्रॉब्लम से ये हो सकता है दोस्तों, चाहे वो नेटवर्क का प्रॉब्लम हो या फिर ईमेल एड्रेस मिसमैचिंग का प्रॉब्लम है, यानी किसी भी तरह का प्रॉब्लम होता है और ज़बरदस्ती उसको सेंड कर दिया जाता है, तो उस केस में आपका मैसेज जो होता है वो जंक फाइल में चला जाता है। कहने का मतलब वो हमारे लिए अनयूजफुल हो जाता है। जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, जंक ईमेल्स are undesirable, कहने का मतलब जंक ईमेल जो भी होते हैं वो अनडिजायरेबल होते हैं, that means कहने का मतलब हमारे लिए अनयूजफुल हो जाते हैं। या फिर अनअप्रोप्रिएट ईमेल, कहने का मतलब पूरी तरह से वो अप्रोप्रिएट नहीं होते हैं, यानी उसमें कुछ खामियां होते हैं। तो इस तरह से देखें दोस्तों इसमें हम लोग की जंक फाइल क्या होता है। उसके बाद नेक्स्ट डिसएडवांटेज की ओर हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों, जिसके अंदर हम लोग देखेंगे नो रिस्पॉन्स। तो अभी जैसा कि हम लोग देखें दोस्तों नो रिस्पॉन्स के अंदर, इसके अंदर हम लोग अभी जाने कि ये जो होता है वो फ्रस्ट्रेटिंग का काम करता है। कहने का मतलब कि आप किसी को मैसेज किए, उधर से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, तो वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट होता है। कहने का मतलब कि उसको ज़रूरत था रिस्पॉन्स का, लेकिन रिस्पॉन्स नहीं मिल पाया। क्यों? क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि कस्टमर जो है या फिर रिसीवर जो है वो ईमेल को डायरेक्ट रिसीव करे और तुरंत रिस्पॉन्स ही दे दे रेगुलर बेसिस में। यानी कहने का मतलब है दोस्तों कि इस केस में ज़रूरी नहीं है कि रिसिपिएंट जो हो वो मैसेज को तुरंत रीड करे और तुरंत रेगुलर बेसिस के अकॉर्डिंग उसको रिप्लाई कर दे। तो ये थोड़ा सा मुश्किल होता है, इसीलिए ये डिसएडवांटेज के अंदर रखा गया दोस्तों, जिसको हम लोग बोले नो रिस्पॉन्स। जैसा कि यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं, it may be frustrating, कहने का मतलब कि ये फ्रस्ट्रेटिंग हो सकता है। कब? When the recipient does not read the email. कहने का मतलब दोस्तों कि जब ईमेल को अगला रिसिपिएंट जिसके पास हम ईमेल किए वो रीड नहीं करता है और रीड नहीं करेगा तो उसको रेगुलर बेसिस पे रिस्पॉन्ड नहीं देगा दोस्तों। तो इस केस में ऑर्गेनाइजेशन जो है वो थोड़ा फ्रस्ट्रेट हो सकता है, that means उसको कुछ प्रॉब-, थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है कि क्यों नहीं आया। तो इस केस में हम लोग देखें दोस्तों कि ईमेल का एडवांटेज क्या है और ईमेल का डिसएडवांटेज क्या है। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी ईमेल का एडवांटेज और इसके डिसएडवांटेज में अच्छे तरह से समझ चुके होंगे। यदि किन्हीं भी भाई बंधु को प्रॉब्लम हो ईमेल के एडवांटेज और डिसएडवांटेज के किसी भी पॉइंट में समझने में, तो मेरे कमेंट बॉक्स में आकर के ज़रूर लिखेंगे दोस्तों। और साथ ही साथ नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे ई कॉमर्स के अंदर। अब की मिलेंगे दोस्तों हम लोग फैक्स के साथ, जिसके अंदर हम लोग जानेंगे कि फैक्स के थ्रू ट्रांसफ़र कैसे किया जाता है। तो दोस्तों आज तक के लिए इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोग इतना ही। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में ई कॉमर्स के साथ, जिसके अंदर हम लोग जानेंगे फैक्स क्या होता है। धन्यवाद।